संशोधित मोटर वीकल एक्ट के दुश प्रभावों के बारे में आम लोगों की बीच सोशल मीडिया पर आलोचना हो रही है महीं आम जंता को ये भी गलत फहमी होती है कि भरश्ट पुलिस कर्मियों पर नजर रखने वाला कोई नहीं है जो खुद भी यातायात नियमों का उल्लंगन करते हैं हाल ही में चंडीगर पुलिस ने एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी का चालान काट कर आम जंता की गलत फहमी को दूर कर दिया है दरसल चंडीगर में एक पुलिस अधिकारी को बार बार बाइक चलाते हुए मुबाइल फोन का उप्योग करते हुए पाया गया और ये घटना सोशल मीडिया के माध्यम से सामने आई एक यूजर ने अपने ट्विटर पर इस पुलिस अधिकारी की वीडियो पोस्ट की जिसके बाद ये वीडियो बेहत वाइरल हो गई सूत्रों के अनुसार पंजाब के सब इंस्पेक्टर ने इस पुलिस अधिकारी पर 10,000 रुपे का जुर्माना लगाया गया है हाला कि अभी इस पुलिस कर्मी की पहचान नहीं हुई है लेकिन मालिक गुर्मीत सिंग के नाम से बाइक पटियाला में पंजिकृत है दिल्चस्प बात ये है कि इस बाइक का बीमा 26 जून 2019 को समाप्त हो गया था जिससे साफ जाहिर होता है कि ये पुलिस कर्मी दो महिने से बीमा के बिना ही बाइक चला रहा था लाओ जी दोस्तों देखो ने यारा चंडी गड़तिया सड़का था ये ही फोन जे यसी यूस करते हूं दे जा कोई हो यूस्ते इनने मगर ला के गटी कि वाओति हो सो